नमस्कार, मैं ज्योत्सना स्वागत करती हूँ आप सभी का दोस्तों आपके अपने चैनल Bindaas Planting में। दोस्तों आज मैं फिर से हाजिर हूँ आपके लिए बेहद ही यूज़फुल किचन का प्लांट लेकर, जो कि हम लोग डेली यूज़ करते हैं। और ये ONION का सीडलिंग है दोस्तों, और इस तरह आप स्प्रिंग ONION भी यूज़ करते हैं तो हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो क्यों ना हम इसे घर में ग्रो करें। तो इस तरह मैं मार्केट से लेके आई थी, आ, ये लाए हुए वन वीक हो गया है दोस्तों। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, मैं पिछले शॉपिंग हॉल वीडियो में मैं इसका सीडलिंग दिखाई थी आपको कि मैंने ख़रीदा है, और मैं जब इसको ग्रो करूंगी तो आपके साथ शेयर करूंगी। तो आज उसी पे वीडियो है दोस्तों कि किस तरह आप ONION सीडलिंग को अपने घर में लगा सकते हैं। आप मार्केट से भी सीडलिंग इस तरह ले सकते हैं और अपने घर में भी तैयार कर सकते हैं, बट ये मार्केट से बहुत ईजिली अवेलेबल होता है हमारी तरफ, तो मैंने इसे मार्केट से ही ख़रीद लिया है, वेजिटेबल मार्केट में अवेलेबल होता है। तो आज मैं बताऊंगी आपको कि किस तरह आपको ONION सीड लगाना है। आप देख पा रहे हैं काफ़ी हेल्दी है और बहुत अच्छा से इसका रूट भी ग्रो हुआ है सारे सीडलिंग में। तो आज इसी के बारे में जानकारी, फुल इन्फॉर्मेशन है दोस्तों, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा ताकि आपका कोई भी पार्ट छूट ना जाए। लेकिन उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है दोस्तों कि यदि हमारा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और जो बेल वाली बटन होती है दोस्तों उसको ज़रूर प्रेस करें ताकि हमारा आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं कि हमें किस तरह किस कैसे गमले में ये ONION को लगाना चाहिए। तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये फ्रूट का ये बास्केट है जो मार्केट में आपको देखने को मिलता है। जो फ्रूट वाले होते हैं वो इसी में फ्रूट लाते हैं और सेल करते हैं। तो उसी से मैंने ये बास्केट को, फ्रूट कैरेट को इस तरह ले लिया है। और साइड में जो ऐसा होल होता है, इस तरह बड़ा-बड़ा होल होता है, उसके लिए मैंने ये जो आ-, आटे की बोरी होती है, ये वो मेरा वेस्टेज था, तो इस तरह मैं साइड से इसको, अ, बिछा ली हूँ ताकि कोई भी अगर सॉइल मीडिया हम डाल रहे हैं तो साइड से बहे नहीं पानी बन के। तो इस बात का खास ख्याल रखिएगा दोस्तों कि इस तरह कोई भी प्लास्टिक आप डाल सकते हैं इसमें साइड से, कोई भी बोरे का कट हो या जो भी आपके पास वेस्टेज प्लास्टिक हो, इस तरह कवर कर लेना है। और मेरे पास ये आटे की बोरी थी तो मैंने इससे कवर कर लिया, आपके पास जो अवेलेबल है उससे कर सकते हैं। नेक्स्ट जो काम करना है दोस्तों, इस तरह सॉइल मीडिया को भरना। ये जो फ्रूट कैरेट है इसमें सॉइल मीडिया आपको लेना है, लेकिन नीचे से ड्रेनेज होल के लिए जो मोटे-मोटे ईंट के टुकड़े होते हैं छोटे-छोटे, वो डाल सकते हैं या लीफ क्रश करके आप डाल सकते हैं ताकि नीचे में ड्रेनेज होल अच्छे से रहे और मिट्टी ना बहे, लेकिन आपका पानी भी ना रुके। इस तरह ड्रेनेज होल का खास ख्याल रखते हुए आप नीचे में छोटे छोटे, अ, कंकड़ के टुकड़े हो या ईंट के टुकड़े हो या लीफ भी आप बिछा सकते हैं। तो इस तरह मैंने बिछा लिया है और ऊपर से ये सॉइल मीडिया मैंने डाल लिया है। और इस, इस सॉइल मीडिया में मैंने क्या-क्या मिलाया है इस पे मैं वीडियो बना चुकी हूँ, तो अब मैं लिंक डाल दूँगी, आप देख सकते हैं मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके।
कि मैंने इसमें क्या क्या मिलाया है। तो इस तरह सॉइल मीडिया आप मिला के इसमें फ्रूट कैरेट जो ये बड़े साइज़ का है, इसमें मैं डाल चुकी हूँ। और थोड़ा सा ऊपर से इस तरह आपको देखिए ये चार उंगली मेरे उंगली से खाली रखी हूँ, ताकि बाद में जब मुझे ऐड करना पड़े फर्टिलाइज़र या सॉइल तो मैं ऐड कर सकूँ। तो इस तरह आपको भी रखना है थोड़ा सा खाली इस तरह इतना सा। और उसके बाद ये पानी मैं पहले से डाल चुकी हूँ। आपको पानी रात को डाल देना है और सुबह इसमें लगाना है। और यदि सुबह में आप पानी डाल देते हैं तो आपको शाम को इसमें प्लांट को लगाना है। इस तरह मैं भिंगा के पहले से रख चुकी हूँ, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये मेरा इस तरह गीला गीला है। जो काम करना है दोस्तों, जो आपका सीडलिंग में इस तरह ड्राई लीव्स है, इस तरह ऊपर से ये सूख गए हैं, तो इसको आप कम्प्लीटली इस तरह तोड़ के हटा दीजिए ऐसे, तो ज़्यादा अच्छा ये होता है। और जो बहुत ज़्यादा थोड़ा थोड़ा इस तरह बड़ा है तो उसको भी आप हटा सकते हैं सिंपली इस तरह सीजर से कट करके ऐसे हल्का इसको छोटा कर लेना है आपको। उससे ये होगा कि आपको रूट बहुत अच्छे से ग्रो होगा इस प्लांट का और ऊपर ज़्यादा इसको ताकत नहीं लगाना होगा, क्योंकि जब रूट एडजस्ट कर जाएगा तो आपका ऊपर का प्लांट ऑटोमेटिक अच्छे से और हेल्दी वे में ग्रो हो जाएगा। इस तरह मैंने ये छोटा सा इस तरह इसे कट कर लिया है और ये जो प्लांट का जो लीफ है इसका छोटा सा कर लिया है कट करके, इस तरह आपको साइड से हटा देना है। नेक्स्ट जो काम करना है दोस्तों, इस तरह आपको होल करना है और होल ध्यान रहे दोस्तों थोड़े थोड़े दूरी पे करना है, क्योंकि ONION जब आपका बड़ा होगा तो यहाँ एक आप सीडलिंग डालेंगे और एक यहाँ डालेंगे तो आपको दोनों में इस तरह थोड़ा इधर भी बड़ा हो जाएगा, थोड़ा उधर भी बड़ा होगा। आप देखते हैं इसको लगाकर इस तरह, ये देखिए जो थोड़ा अच्छा है, देखिए थोड़ा सा ये थोड़ा सा थिक है, इसका जो सीडलिंग है थोड़ा सा ठीक थिक है, तो आप इसको सिंगल सिर्फ डालिए इसमें ऐसे होल करके इसमें आपको लगा देना है। लेकिन जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये थोड़ा सा पतला है, देख रहे हैं ये थिन है, पतला है, तो इसको आप दो पीस करके लगाइए। इससे फ़ायदा ये होगा दोस्तों कि यदि वन पीस आपका मर भी सकता है आपका प्लांट, तो दूसरा जो है वो अच्छे से सरवाइव कर जाएगा इस तरह से। तो आप बहुत आपका पतला सीडलिंग है तो आप दो पीस भी लगा सकते हैं, और अगर सिंगल है मतलब थोड़ा सा थिक है तो उसको आप सिंगल इस तरह लगा सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, इस तरह मैंने सारे ONION सीडलिंग को लगा लिया है। इस तरह होल करके आपको उंगली से इस तरह लगाते जाना है और आपको साइड से इस तरह मिट्टी को फिल करते जाना है। सारे को इस तरह आप ये लगाते जाइए इस तरह साइड करके।
और बहुत ही इजी ग्रो हो जाता है दोस्तों। आप घर में इस तरह ONION लगाएँगे तो एक तो अपना शौक़ है जो खुद से उगाया हुआ देखते हैं कोई भी चीज़ तो बहुत अच्छा लगता है, चाहे वो एक ही दो फ्रूट क्यों ना दे हमें, तो एक अलग सी खुशी होती है। तो और ऊपर से ये जो स्प्रिंग ONION है वो खाना भी काफ़ी हेल्दी होता है और टेस्टी भी लगता है। तो आपको स्प्रिंग ONION भी मिलेगा अपने घर का ताज़ा ताज़ा, और साथ में इसके जो कंद बैठेंगे वो अलग से आपको ONION मिलेगा। तो बहुत इजी ग्रो है दोस्तों, बड़ी ही आराम से आप अपने इस तरह के बास्केट में भी लगा सकते हैं और आपके पास जो बड़े गमले हैं उसमें भी लगा सकते हैं। कम से कम गहराई 10 इंच होना चाहिए, 10 से 12 इंच गहराई आपके पॉट का हो तो बहुत अच्छा होता है। और जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसका गहराई काफ़ी अच्छा है जो फ्रूट कैरेट का होता है, इसमें बहुत अच्छे से हेल्दी वे में ONION ग्रो हो जाएगा। अब जो नेक्स्ट काम करना है दोस्तों, इसको है पानी देना। और पानी की बात करें दोस्तों तो इसको पूरा भर के पानी देना है। जैसे कि आप देख रहे हैं इस तरह मेरा पानी पूरा मैंने भर के दिया है। और सेकंड पानी आपको ध्यान देते हुए देना है कि जो आपका सॉइल मीडिया है वो बिल्कुल ड्राई नहीं होना चाहिए, थोड़ा मॉइस्चर बना रहे, उसके उस पे ही आपको ऊपर से पानी दे डालना है। मेरा कहने का मतलब ये है दोस्तों कि आपको डेली सुबह मॉर्निंग में आपको इसको पानी देना है, सॉइल को ड्राई नहीं होने देना है, तभी आपका ONION अच्छे से ग्रो होगा और नीचे भी इसका जो आलू बनता है, जो कंद बनता है, वो अच्छे से इसका राइजोम बनेगा। तो इस तरह आप इसका पानी का ख्याल रखिएगा तो बहुत अच्छे से ये ONION आपका ग्रो करेगा। ऊपर इसका पत्ती भी अच्छे से ग्रो करेगा और नीचे भी। और बाद में फिर नेक्स्ट स्टेप आपको जो करना है, थोड़ा सा जब ONION ये ग्रो हो जाएगा तो मैं आने वाले वीडियो में ज़रूर कवर करूंगी कि हल्की सी इसको गुड़ाई करते हुए आपको फर्टिलाइज़र देना है या सॉइल मीडिया ऊपर से ढकना है। तो इस पे आने वाले वीडियो में मैं ज़रूर चर्चा करूंगी दोस्तों, जब मैं इसको गुड़ाई करूंगी। और सनलाइट की बात करें दोस्तों तो इसको फुल डे का सनलाइट चाहिए, ऐसा नहीं है कि हाफ डे हो या दो घंटे का सनलाइट हो, इसको पूरी दिन की सनलाइट मिले तो बहुत अच्छा रहता है। और यदि आपके पास अवेलेबल नहीं हो पूरे डे की सनलाइट, तो यदि मतलब हाफ डे भी मिल जाए तो इसके लिए सफिशिएंट है, बहुत अच्छे से ग्रो करेगा। तो इस तरह सनलाइट का ख्याल रखिएगा और पानी का ख्याल रखिएगा तो बहुत अच्छे से आपका ONION प्लांट ग्रो होगा। और सॉइल मिक्स के बारे में भी मैं पिछले वीडियो में बता चुकी हूँ, तो आप देख सकते हैं, बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगा। तो आज के लिए इतनी ही जानकारी थी, हमें उम्मीद है कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा ये वीडियो। तो हमारा यूं ही वीडियो देखते रहिए। फिर मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में कुछ नए प्लांट के साथ, कुछ नए टॉपिक के साथ, कुछ नई इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।